नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों, आप लोगों के समक्ष में बीए के political science यानी कि राजनीति शास्त्र का पूरा का पूरा मॉडल पेपर लेकर आ गया हूं। जैसा कि आप सभी के बहुत सारे कमेंट आ रहे थे सर कि बताइए पूरा मॉडल पेपर लेकर आइए, पूरे मॉडल पेपर में कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो बताइए। तो फिलहाल आप लोगों के क्वेश्चन के अनुसार, आप लोगों के जो पूछे गए कमेंट के अनुसार मैं पूरा का पूरा मॉडल पेपर लेकर आ चुका हूं। जिन भी छात्रों का political science यानी राजनीति शास्त्र का पेपर है वो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखेंगे कि आपकी परीक्षा में किस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे। इस मॉडल पेपर से आपको आइडिया लग जाएगा और कितने पूर्णांक क्या है, ए टू जेड जानकारी मिलेगी। तो ये जो पूरा का पूरा मॉडल पेपर है, ठीक है, इसमें से कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन से आपके एग्जाम में आने वाले के ज़्यादा चांसेज हैं, क्योंकि आप सभी को मालूम है पिछले कई सालों के मॉडल पेपर उठा के ही नया प्रश्न पत्र तैयार किया जाता, तब आप सभी की परीक्षाएं होते हैं। तो ये वीडियो जो भी बीए के फर्स्ट सेमेस्टर यानी फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर के छात्र हैं उनके लिए तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर वालों के लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि उनकी भी परीक्षा लिखित होने वाली है। तो फर्स्ट ईयर वाले तो ज़रूर देखेंगे, शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहेगा। गारंटी के साथ मैं कहूँगा कि इस वीडियो से आप लोगों को कम से कम मैं 12 से 15 नंबर आप लोगों को क्लियर करा दूंगा, ठीक है। चलिए बढ़ते बिना देरी के लास्ट तक देखते रहिएगा। बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मैं जो जानकारी दूं, मेरे द्वारा जो मेहनत की जा रही है वो पूरी तरह सफल निकले, यानी आप वीडियो को पूरा देखें और जो मैं बताऊं वो पूरी तरह आपके समझ में आ जाए, बस मैं ये चाहता हूं, ठीक है। चलिए political science आप लोग देख ही सकते हैं, मॉडल पेपर आप लोगों की समझ है, ठीक है। देखते हैं, इसमें आप लोगों को तीन पार्ट में परीक्षा देनी होगी, यानी कि तीन खंड, यानी क्वेश्चन पेपर जो होगा वो तीन खंड में होगा, खंड आ, खंड बा, खंड सा, ठीक है। जहां पर लिखित परीक्षा होने वाली उनके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो खंड आ में मैं आपको क्लियर कह दे रहा हूं कि खंड आ जो आप लोगों का होगा उसमें अति लघु उत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे। जो खंड बा होगा उसमें आप लोगों के क्वेश्चन पूछे जाएंगे किस प्रकार के, लघु उत्तरीय। और खंड जो सा होगा वो विस्तृत उत्तरीय या फिर लघु उत्तरीय बेस के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ये याद रखिएगा, ठीक है। और जो अति लघु उत्तरीय प्रश्न है उनका जो आंसर है वो आप लोगों को पचास पचास शब्दों में देना है। यहाँ पर साफ साफ लिखा है, सारी नोटिस लिखी है, आप लोग पढ़ना चाहें तो पढ़ लीजिएगा। उसके बाद खंड बा में आप लोगों को ढाई सौ देना है, ढाई सौ वर्ड में इसका आंसर। और जो खंड सा है इसमें आप लोगों को 300 से 500 वर्ड में विस्तृत उत्तरीय क्वेश्चन का आंसर देखना है, ठीक है। तो बढ़ेंगे हम पहले खंड आ की ओर। खंड आ में हम आपको बताएंगे कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन से आपके आने के एग्जाम में ज़्यादा चांसेस हैं। पहले क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। पहले, पहला क्वेश्चन है कि मनु द्वारा प्रस्तावित सामाजिक ढांचे का उल्लेख कीजिए। पहले क्वेश्चन पढ़ लेंगे, उसके बाद हम आपको बताएंगे कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो हम सेलेक्ट कर देंगे, वो आप पढ़ के जरूर जाइएगा, ठीक है।
अगला है कि अर्थशास्त्र में वर्णित राज्यों के दो दो गुणों का वर्णन कीजिए। याद रखिएगा, वीडियो को शुरू तक लास्ट तक देखते रहिएगा, ठीक है। गारंटी आप लोगों को जो मैं बोलूँगा वो मैं आपको देता हूँ हंड्रेड परसेंट अपना, ठीक है। लिखा है नेक्स्ट क्वेश्चन कि समाज की दो प्रथाओं का उल्लेख कीजिए, ठीक है, जिनका राजा राम मोहन राय ने विरोध किया था। ओके, अगला क्वेश्चन है कि स्वामी दयानंद सरस्वती के सामाजिक दर्शन के दो बिंदुओं का उल्लेख कीजिए, ठीक है। अगला प्रश्न है कि गोखले के राजनीतिक विचारों के दो मुख्य बिंदुओं का इंगित कीजिए। ओके, अगला इसी में है कि बाल गंगाधर तिलक द्वारा प्रतिपादित राज्य से आपका क्या अभिप्राय है। ओके, अगला प्रश्न है कि गांधी द्वारा प्रतिपादित सत्याग्रह की दो विशेषताएं बतलाइए। ओके, अगला प्रश्न है कि भारत की राज्य व्यवस्था में अंबेडकर के योगदान के दो महत्वपूर्ण बिंदुओं का उल्लेख कीजिए। अगला प्रश्न है कि भारतीय लोकतंत्र में जयप्रकाश नारायण द्वारा सुझाए गए दो सुझाव को इंगित कीजिए। अगला है कि जाति व्यवस्था के संबंध में डॉक्टर आर एम लोहिया द्वारा वर्णित दो बिंदुओं को बतलाइए। ठीक है, यहाँ पर समाप्त होता है खंड आ अति लघुत्तर प्रश्न। अब इसमें से मैं आपको बता रहा हूँ कौन से टॉप लेवल के, कौन से आपके एग्जाम में ज़्यादा चांसेज हैं आने के लिए, ठीक है। ये मैं आपको सिलेक्ट करा दे रहा हूँ, जो सिलेक्ट कराऊंगा उसे आप लोग लिख लीजिएगा या स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। ओके, पहला क्वेश्चन जो है वो इतना मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं, आप लोग इसे क्रॉस कर सकते हैं, ठीक है, नोट। ओके, दूसरा भी है, इसको भी आप लोग अगर पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। इसका आंसर इतना मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इंपॉर्टेंट कहेंगे, पढ़ना चाहे तो पढ़ लीजिएगा फिलहाल, ठीक है। वैसे भी आप लोग पढ़ लेंगे तो ये सारे क्वेश्चन जर्नली हैं, वैसे भी आपको पता होने चाहिए, तो आपके लिए तो एग्जाम के लिए तो ज़रूरी है ही, और ऐसे भी आपको क्वेश्चन के आंसर जानना ज़रूरी है। अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप लेवल का है कि समाज की दो प्रथाओं का उल्लेख कीजिए जिनका राजा राम मोहन राय ने विरोध किया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, टॉप लेवल का क्वेश्चन है, आने वाले आपके एग्जाम में क्वेश्चन के आने के पूरे चांसेस हैं, ठीक है। ओके, ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पढ़ लीजिएगा। मैं इस पे मोस्ट और आईएमपी लिख दे रहा हूँ, ठीक है। अगला प्रश्न है कि स्वामी दयानंद सरस्वती के सामाजिक दर्शन के दो बिंदुओं का उल्लेख कीजिए। यह भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल का है, स्वामी दयानंद सरस्वती जी से संबंधित क्वेश्चन है, पढ़ लीजिएगा, आने के चांस पूरे हैं आपके एग्जाम में, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, टिक कर दे रहा हूं मैं, सही। ओके, अगला प्रश्न है कि गोखले के राजनीतिक विचारों के दो बिंदुओं को इंगित कीजिए। फिलहाल छोटा सा क्वेश्चन है, गूगल पे डालेंगे तो आंसर आपको तुरंत मिल जाएगा, एक लाइन में पढ़ लीजिएगा, बस आपको तुरंत समझ में आ जाएगा। तो मैं इस क्वेश्चन को भी कहूँगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है।
अगला प्रश्न है कि बाल गंगाधर तिलक द्वारा प्रतिपादित राज्य से आपका क्या अभिप्राय है? ये क्वेश्चन भी आप लोगों को मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पढ़ लीजिएगा, एग्जाम में आने के चांसेस ज़्यादा है, ठीक है। अगला प्रश्न आपको जो दिख रहा है ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, गांधी जी द्वारा जो बताया गया है सत्याग्रह, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। गांधी जी से संबंधित जितने भी क्वेश्चन बन रहे हैं राजनीति शास्त्र के, वो आप लोग पढ़ जरूर लीजिएगा, पक्का एग्जाम में देखने को मिलेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारत की राज्य व्यवस्था में अंबेडकर के योगदान को महत्वपूर्ण बताइए। ये इतना मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं, इसलिए आप क्रॉस कर सकते हैं इस क्वेश्चन को, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे भी आप लोग क्रॉस कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है लेकिन मोस्ट नहीं कहेंगे, आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। फिलहाल इसका आंसर तो जो टॉप लेवल के होते हैं, जो मुझे एक्सपीरियंस है उसके हिसाब से मैं, और जो मैंने आप लोगों को पिछले मॉडल्स पेपर देखे हैं उनके हिसाब से जो टॉप लेवल के थे वो मैं आप लोगों को सिलेक्ट करा दिया हूँ, उसमें से आने के ज़्यादा चांसेज हैं। और साफ साफ मैं आप लोगों को ये भी बता दूँ कि आपके पास क्वेश्चन जो सीरीज है उसमें भी पढ़ते रहिएगा, बुक से भी पढ़ते रहिएगा, ठीक है। जो मैं बता रहा हूँ, कोई भी यूट्यूबर है, कोई भी क्लास बताता है तो सिर्फ सिर्फ और सिर्फ उसके भरोसे मत रहिएगा। फिफ्टी परसेंट आप लोग अपने सीरीज से भी पढ़ते रहिएगा, ठीक है। ये याद रखिएगा अपने यूनिवर्सिटी पे आपकी कौन सी सीरीज चलती है, ठीक है। जैसे कि फैजाबाद में या फिर, ठीक है, अवध चलती है, लखनऊ में, ठीक है, और इजी कुछ करके चलती है, और अलग-अलग यूनिवर्सिटियों में अलग-अलग जो सीरीज चलती है उसको भी पढ़ते रहिएगा, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अगला पार्ट आ जाता है खंड बा। खंड बा में लघु उत्तरीय क्वेश्चन आएंगे, इसमें आपको सिलेक्ट हम करा दे रहे हैं कौन से आपको पढ़ के जाना है, जो कि आपके एग्जाम में आने की ज़्यादा चांस है। अगला है कि राज्य में राजा के संबंध में पहला क्वेश्चन है कि चाणक्य के दृष्टिकोण की आलोचनात्मक समीक्षा कीजिए। तो ये क्वेश्चन मैं आपको सभी पहले ही बता दे रहा हूँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है, आप लोग पढ़ सकते हैं, मोस्ट नहीं कहेंगे लेकिन इंपॉर्टेंट कहेंगे, पढ़ लीजिएगा। फिलहाल शुक्र द्वारा प्रतिपादित राज्य की मुख्य विशेषताओं पर प्रकाश डालिए, क्रॉस कर दीजिए, ये एग्जाम में इस बार आने के ज़्यादा चांसेस नहीं है तो इसको आप लोग ना भी पढ़ सकते हैं। अगला है कि दयानंद सरस्वती के सामाजिक विचारों पर संक्षेप में विवेचना कीजिए। तो जो दयानंद सरस्वती जी हैं, इनके अनुसार जो समाज है, ठीक है, उसमें समाज के बारे में इनके क्या विचार हैं, ठीक है, वो आप लोगों को लिखना है। तो इनके अनुसार इसका आंसर लिखना है। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आने के ज़्यादा चांस है इस क्वेश्चन को, तो पढ़ जरूर लीजिएगा, ठीक है। और मैं आपको ये भी बता दूं, ठीक है, आप लोग वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करिए यार, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया करिए, ठीक है, क्योंकि आपको यहाँ पर डेली क्लासेज और डेली परीक्षा से जुड़ी अपडेट मिलती है। सिर्फ यही तो कहते हैं, वीडियो तो आप लोग देख लेते हैं लेकिन सब्सक्राइब भी कर दिया करिए, ठीक है। ओके, चलिए हम आते हैं अपने क्वेश्चन पे।
फोकस करते हैं। अगला क्वेश्चन है कि राजा राम मोहन राय के राजनीतिक विचारों की संक्षेप में विवेचना कीजिए, ठीक है। तो जो राजा राम मोहन राय हैं उनके अनुसार, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, राजनीति क्षेत्र में या राजनीति के एरिया में उनके विचार क्या हैं राजनीति को लेकर, वो आप लोगों को लिखना है। गूगल पे डालिएगा, आसानी से मिल जाएगा, सीरीज में ढूंढना पड़ेगा लेकिन उसमें भी आपको मिल जाएगा क्वेश्चन, ठीक है। जो मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय, विस्तृत उत्तरीय, तो इसमें से हो सकता है कुछ क्वेश्चन जो मैं लघुत्तरीय बता रहा हूँ वो विस्तृत उत्तरीय में आ जाए, और जो मैं विस्तृत उत्तरीय में बताऊँ हो सकता है वो लघुत्तरीय में आ जाए, और जो लघुत्तरीय में बता रहा हूँ अति लघुत्तरीय में आ जाए। तो इस तरह में कंफ्यूज मत होइएगा, क्वेश्चन देखने को मिलेगा तो उसका बिना कुछ सोचे समझे सिर्फ आंसर आप लोग दीजिएगा, ठीक है। कन्फ्यूजन नहीं होना है आप लोगों को, ठीक है, कन्फ्यूज मत होइएगा। अगला क्वेश्चन है कि बाल गंगाधर तिलक की राजनीतिक विचारों पर प्रकाश डालिए। तो बाल जो गंगाधर तिलक जी हैं उनके अनुसार राजनीतिक के क्षेत्र में उनके क्या विचार हैं, वो क्या कहते हैं राजनीतिक क्षेत्र के बारे में, वो आप लोगों को लिखना है, ठीक है। पढ़ लीजिएगा आंसर, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टॉप लेवल का है, पढ़ के जाइएगा, पूरे चांसेस हैं आपके एग्जाम में आने के, ठीक है। अगला है कि सर सैयद अहमद खां के राजनीतिक विचारों की विवेचना कीजिए। क्रॉस कर दीजिएगा, यह एग्जाम में कभी-कभी पूछ लिया जाता है, हमेशा नहीं पूछा जाता है, ठीक है, क्रॉस कर सकते हैं आप लोग। अगला है कि गांधी द्वारा प्रतिपादित ट्रस्टीशिप के सिद्धांत का आलोचनात्मक विश्लेषण कीजिए। तो ये क्वेश्चन मोस्ट तो नहीं कहेंगे लेकिन इंपॉर्टेंट कहेंगे। मैंने आपको पहले ही बता दिया, गांधी जी से यानी कि महात्मा गांधी से संबंधित पढ़ लीजिएगा सारे क्वेश्चंस और आंसर। जैसे ये क्वेश्चन आ गया तो आप लोगों को शायद इसके बारे में न मालूम हो कि गांधी द्वारा प्रतिपादित ट्रस्टीशिप के सिद्धांत क्या हैं, तो आप लोग ऐसा करेंगे इसका आंसर देने के लिए, जैसे ये क्वेश्चन आ गया तो आप लोगों को तो मान लो आंसर ना पता हो कि ये आने वाला है, तो अगर गांधी जी से संबंधित क्वेश्चन पढ़े रहेंगे, कोई भी क्वेश्चन पढ़े रहेंगे, कोई जरूरी नहीं कि यही, तो उसका आंसर आप लोग बिना देरी किए हुए दे दीजिएगा, लिख डालिएगा गांधी जी से संबंधित। एग्जामिनर कुछ ना कुछ तो नंबर दे ही देगा, ठीक है। तो ये भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन आप लोग पढ़ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि डॉक्टर अंबेडकर के सामाजिक विचारों का मूल्यांकन कीजिए। तो डॉक्टर अंबेडकर जी के अनुसार, भीमराव अंबेडकर जी के अनुसार सामाजिक विचार क्या है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपके एग्जाम में आने के ज़्यादा चांसेस हैं, जो कि आप लोगों को मालूम ही है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा इस समाज वो संविधान लिखा गया है। तो इनसे संबंधित क्वेश्चन अगर बन रहा है तो आपके एग्जाम में आने के ज़्यादा चांसेस हैं। थोड़ा आप लोग ग्रेजुएशन के छात्र हैं तो इतना माइंड आप लोगों का फास्ट है ही, समझ जाते होंगे, ठीक है। अगला है कि जयप्रकाश नारायण के राजनीतिक विचारों पर संक्षेप में प्रकाश डालिए। तो ये क्वेश्चन इतना मोस्ट इंपॉर्टेंट है इसलिए हम क्रॉस करा देंगे, ठीक है। पढ़ना चाहे तो आप पढ़ लीजिएगा, मैंने उसे अपने एक्सपीरियंस से या फिर अपने जो मैंने एक्सपीरियंस किया उसके बताओ अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ कितना मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं। अगला है कि लोहिया द्वारा प्रतिपादित समाज की, ये भी एक क्वेश्चन है कि समाज की मुख्य विशेषताओं का मूल्यांकन कीजिए। तो मोस्ट नहीं कहेंगे, इंपॉर्टेंट कहेंगे, पढ़ना चाहे तो आप लोग पढ़ लीजिएगा फिलहाल, ठीक है, इतना नहीं इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
जो इंपॉर्टेंट है मैं उसे ज़रूर सेलेक्ट करा देता हूँ, जिसके 90% चांसेस रहते हैं एग्जाम में आने के, ठीक है। और आप पढ़ना चाहें तो आप लोगों के लिए सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैं ये नहीं कहूँगा कि क्वेश्चन आएगा ही नहीं, चांसेज हैं लेकिन ज़्यादा चांसेस नहीं है। तो अब हम यहाँ पर समाप्त होते हैं लघु उत्तरीय बेस के क्वेश्चन, जो कि शायद शायद यूनिवर्सिटियों में सात क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, लघु उत्तरीय बेस के। तो उसमें आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ पाँच क्वेश्चन का आंसर देने रहते हैं, चार से पाँच, ठीक है, सात आठ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसमें से कहा जाता है कि आप लोगों को जिसके बारे में अधिक जानकारी है वो सारे पाँच क्वेश्चन आप लोग या फिर चार क्वेश्चन हल कर दीजिए, ठीक है। तो इस तरह आप लोग समझ के रखिएगा, ठीक है, कि पूरे के पूरे क्वेश्चन सात दिए तो सातों नहीं करने हैं। अगला खंड आ जाता है खंड सी, नहीं पार्ट सी यानी कि खंड सा। तो इसमें देखते हैं विस्तृत उत्तर में कौन से ज़्यादा चांसेस हैं आपके एग्जाम में आने के क्वेश्चन के। तो पहला क्वेश्चन है कि भारत के प्राचीन राजनीतिक दर्शन में कौटिल्य के योगदान का आलोचनात्मक आकलन कीजिए। ये क्वेश्चन हम आपको बता दें, पहले हम लिखेंगे यहाँ पर मोस्ट, फिर लिखेंगे इस पे हम इम्पॉर्टेंट। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम में, ज़्यादा चांसेस इस क्वेश्चन के आने के। ये पढ़ लीजिएगा भारत के प्राचीन राजनीति के बारे में। कोई ज़रूरी नहीं है कि ये कौटिल्य आपके ठीक आए आपके एग्जाम में, इतना ही पढ़ लीजिएगा। जैसे आप क्वेश्चन देखिएगा कि भारत के प्राचीन राजनीति राजनीति के बारे में, तुरंत आप लोग बिना देरी के उसका आंसर लिखना शुरू कर दीजिएगा। आगे क्या कह रहा है क्या नहीं कह रहा है मालूम है तो उसके बारे में लिखिए, नहीं मालूम है तो भारत के प्राचीन राजनीति के बारे में आपने पढ़ा है तुरंत लिख डालिए, क्योंकि लिखित परीक्षा है तो आप लोगों को जरा सा भी कंफ्यूज नहीं होना, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि राजा राम मोहन राय, देखिए ये क्वेश्चन लगातार अति लघुत्तर में भी पूछा गया है, लघुत्तर में पूछा गया है, विस्तृत उत्तर में भी पूछा गया, लेकिन क्वेश्चन का थोड़ा जो पूछने का तरीका वो अलग अलग है। कहीं पर राजनीति के बारे में पूछा गया है, कहीं सामाजिक के बारे में पूछा गया है। तो सामाजिक राजनीतिक सभी के बारे में पढ़ लीजिएगा थोड़ा थोड़ा, तो आपको काफ़ी मदद मिलेगी। ये भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पढ़ लीजिएगा। राजा राम मोहन राय सामाजिक दर्शन पर इनकी क्या टिप्पणी है, इन्हों इनके अनुसार क्या है समाज के बारे में, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला है कि जी के गोखले राजनीतिक विचारों का वर्णन कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं, आप लोग पढ़ना चाहते तो पढ़ सकते हैं, फिर हम क्रॉस कर देंगे इसको, ठीक है। अगला है कि पंचशील जवाहरलाल नेहरू के विचार को रचनात्मक समीक्षा कीजिए। तो क्वेश्चन इतना मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन इंपॉर्टेंट कहेंगे, आप लोग पढ़ सकते हैं इस क्वेश्चन का आंसर कि पंचशील पर जो जवाहरलाल नेहरू जी हैं उनके विचार क्या हैं, उसकी जो आलोचना की है उन्होंने, क्या उम्मीद की है, ठीक है, और उन्होंने उस पर क्या विचार रखा है, इसके बारे में आप लोगों को सविस्तार वर्णन करना है, समीक्षा देनी है, ठीक है। समीक्षा कीजिए या आलोचना कीजिए, इस तरह से जो वर्ड हैं डिफिकल्टी वाले, इनको आप लोग ज़रा भी हार्ड मत लीजिएगा, ठीक है। सिर्फ जिसके बारे में मालूम है बस आप लोग वो लिख डालिएगा, ओके। इसी में अगला क्वेश्चन है कि एम एन राय द्वारा प्रतिपादित मौलिक मानववाद की मुख्य विशेषताओं पर प्रकाश डालिए। तो दोस्तों ये क्वेश्चन इतना मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आप लोग इसको पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। हम इंपॉर्टेंट में कैटेगरी में इसको हम डाले दे रहे हैं, इंपॉर्टेंट कैटेगरी में, ठीक है। तो एक, दो, और तीन, चार, पाँच पाँच क्वेश्चन दिए गए हैं। विस्तृत उत्तरीय में हो सकता है आपका जब एग्जाम हो उसमें चार ही दिए हों, ठीक है, पाँच, चार, छः ऐसे हो सकते हैं। तो जिसमें से जिसमें आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ विस्तृत उत्तरीय में दो क्वेश्चन का आंसर देना होता है, जिसके बारे में अधिक जानकारी है क्वेश्चन के बारे में उसका आंसर आप लोगों को लिखना है। सिर्फ और दो, पांच क्वेश्चन या चार दिए जाएंगे तो सिर्फ दो का क्वेश्चन का आंसर देना, सारे का नहीं देना, ये याद रखिएगा। फिलहाल जब Question Paper पढ़ेंगे तो उसमें लिखा ही होगा साफ साफ। तो पूरा का पूरा model paper और कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे मैंने आपको सिलेक्ट करा दिए हैं, ठीक है, अपने एक्सपीरियंस के अनुसार और ज़्यादातर जो पूछे गए हैं पिछले सालों में उसके अनुसार। तो पिछले साल का model paper है, तो आप लोग इस सारे क्वेश्चन को पढ़ लीजिएगा, आप लोगों को मेरे अनुसार काफ़ी मदद मिलेगी, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, और कौन से सब्जेक्ट का model paper चाहिए कमेंट सेक्शन आपके लिए खाली उसमें बताइएगा। Telegram व्हाट्सअप से ज्वाइन हो जाइए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। अधिक कमेंट अधिक आप लोग क्वेश्चन आएंगे पूछेंगे तो मैं ये पूरा का पूरा आप लोगों को कोशिश करूंगा पीडीएफ प्रोवाइड कर दूं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।